तेजस्वी यादव की पत्नी राजश्री यादव को याद करते हुए चिराग पासवान कहते हैं कि इस बार भाभी और हमारी बहनें नहीं थी तो हम बच गए। चिराग पासवान यह सब कुछ अपनी शादी की बात पर कह रहे होते हैं। आपको याद होगा कि ठीक लगभग एक साल पहले जब इफ्तार पार्टी में चिराग पासवान गए थे, तब वहां पर तेजस्वी यादव की पत्नी मतलब कि चिराग पासवान जिनको भाभी कहते हैं राजश्री यादव, और जो तेजस्वी यादव की बहन लोग थी, उन्होंने चिराग पासवान से कहा था कि भैया अब आप भी शादी कर लीजिए। चिराग पासवान ने उस समय इस बात पर हंसी मजाक किया था। वो सारी की सारी कहानी वहां से निकलकर सामने आई जो कि प्यारी सी कहानी थी। इस बार मीडिया वालों ने चिराग पासवान से इसी सवाल को पूछ दिया, तब चिराग पासवान कहते हैं कि भाभी और बहनें नहीं हैं, इसी कारण से हम बच गए हैं। चिराग पासवान इसके बाद कहते हैं कि जब से भतीजी हुई थी तब से हम मिलकर अपने भाई को बधाई नहीं दे पाए थे, तो इस दौरान हम जब मिलने आए तो हमने अपने भाई की जब बेटी हुई है तो इस मौके पर हमने बधाई भी दिया। और चिराग पासवान यह सब कुछ इफ्तार पार्टी में पहुंचने के बाद कह रहे थे। वहां पर तमाम इस प्रकार की छोटी-छोटी आप कह लीजिए राजनीति में जब दो अलग-अलग दलों के नेता मिलते हैं तो क्या वहां पर प्यारी-प्यारी कहानियां निकलकर सामने आती हैं। उसी प्रकार की कहानियां अब धीरे-धीरे निकलकर सामने आ रही हैं और उन्हीं में से एक कहानी हम आपको सुना रहे हैं। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले अगर चिराग पासवान की बात की जाए तो चिराग पासवान इफ्तार पार्टी में पहुंचते हैं। चूंकि इस बार की इफ्तार पार्टी में तेजस्वी यादव की पत्नी राजश्री यादव नहीं है। राजश्री यादव अभी बिहार में भी नहीं है, जहां कहा जा रहा है कि राजश्री यादव अभी दिल्ली में है और राजश्री यादव वहां पर अपना और अपने बेटी के स्वास्थ्य का ख्याल रख रही हैं। इधर चिराग पासवान तेजस्वी यादव के घर पर राबड़ी आवास पर जाते हैं, वहां पर इफ्तार पार्टी का आयोजन होता है। मुख्यमंत्री से लेकर राज्य भर के तमाम बड़े-बड़े राजनेता वहां पर पहुंचते हैं। इसी में चिराग पासवान भी जाते हैं। जब चिराग पासवान वहां पर जाते हैं तब तेजस्वी यादव उनका स्वागत करते हैं। तेजस्वी यादव से वहां पर आप कहिए कि प्रेम मिलाप होता है। इसके बाद नीतीश कुमार सामने दिख जाते हैं। नीतीश कुमार को देखते ही चिराग पासवान उनका जाकर आशीर्वाद लेते हैं और इसी के बाद से चिराग पासवान से सवाल पूछा जाता है इनकी शादी को लेकर या राजश्री यादव नहीं है इन सारी चीजों को लेकर। तब चिराग पासवान कहते हैं कि भाभी नहीं है तो हम बच गए। इसके बाद वो कहने लगते हैं कि जब से हमारी भतीजी हुई है तब से हम मिल नहीं पाए थे। वो कहते हैं कि छोटे भाई मतलब कि तेजस्वी यादव को कह लीजिए और तेजस्वी यादव की बेटी चिराग पासवान की भतीजी, तो इसी बात को वो कहते हैं कि जब से हमारी भतीजी हुई थी तब से हम मिलकर बधाई नहीं दे पाए थे और इस बार जब हमने इस मौके पर मिला तो मिलकर हमने बधाई भी दिया। इसके बाद चिराग पासवान कहते हैं कि राजनीति को छोड़ दीजिए, राजनीति जहां पर है वहां पर है, लेकिन हमारा रिश्ता इस परिवार से, इस घर से राजनीति के कारण नहीं है, बल्कि हमारा व्यक्तिगत रिश्ता है। चिराग पासवान कहते हैं कि बचपन से इस घर में हमारा आना जाना, यहाँ पर रहना, साथ में खेलना कूदना, यह सब कुछ हुआ है। तो राजनीतिक तौर पर वो समझाने की कोशिश करते हैं कि हमारा रिश्ता नहीं है, ऐसा नहीं है कि हम राजनीति में हैं, तेजस्वी भी राजनीति में है, तो इसके कारण हम दोनों एक साथ रहेंगे तो रिश्ता रहेगा और राजनीति में अलग-अलग रहेंगे तो रिश्ता नहीं रहेगा। बल्कि चिराग पासवान वहां पर कहते हैं कि राजनीति अलग चीज है, परिवार का रिश्ता जो है वो हमारा है, और उसी परिवार के रिश्ते के कारण चिराग पासवान वहां पर जाकर भाभी का भी जिक्र करते हैं, बहनों का भी जिक्र करते हैं, अपनी नई जो अभी अभी भतीजी आई है उस भतीजी का भी जिक्र करते हैं और कहते हैं कि भतीजी के होने के बाद अभी हम मिल नहीं पाए थे तो इस बार मिलकर हमने बधाई भी दिया है। लेकिन चिराग पासवान की मुलाकात उनकी भाभी से नहीं हो पाई, मतलब कि राजश्री यादव से नहीं हो पाई, और फिर शायद राजश्री यादव से मुलाकात हो तो चिराग पासवान बधाई देंगे। लेकिन फिलहाल इफ्तार पार्टी से ये आप कहिए कि प्यारी प्यारी कहानियां जो कि राजनीति में कभी कभार देखने को मिलती हैं कि दो राजनीतिक तौर पर एक दूसरे के दुश्मन, दोनों राजनीतिक तौर पर एक दूसरे के विरोधी एक साथ आते हैं, एक साथ आते हैं तब वहां पर राजनीति को किनारे छोड़कर लोग अपने परिवार, मतलब कि एक दूसरे के परिवार को अपना परिवार बताते हैं। किसी की बेटी को कोई अपना भतीजी कहता है, भाभी कहता है, उनकी बहन को अपनी बहन कहता है, और यह सब कुछ कभी कभार राजनीति में देखने को मिला, जो कि तेजस्वी यादव के बुलावे पर राबड़ी आवास में जब भीड़ जुटी तब वहां पर देखने को मिला है। आपकी प्रतिक्रिया इन तमाम चीजों पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी, जो भी और कहानियां वहां से निकलकर सामने आएंगी, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम कहानियों के लिए और तमाम प्रकार की खबर के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।